Hello everyone, welcome to your history class. We are doing 11th chapter of 12th history, Rebels and the Raas, The Revolts of 1857 and its representations. ये इस chapter का last part है, पहले के parts को आप मेरे चैनल के playlist पर जाकर देख सकते हैं. हमने अपने previous part में Revolts की कुछ images के बारे में discuss किया था, कि Britain में किस तरह से इस Revolts की images दिखाई जा रही थी. जरा सा उनको recall कर लेते हैं, celebrating the saviors, जो भी saviors थे, जो रक्षक्स थे, उन्हें hero की तरह celebrate किया जा रहा है. जैसे कि ये एक picture है, relief of Lucknow, इसमें क्या जब Lucknow को दोबारा से conquer कर लिया गया था, तो यहाँ पर जो भी officers थे, इनको जो है as a hero यहाँ पर show किया गया था, कि किस तरह से इन्हों ने लखनों को दोबारा से conquer किया, means जो भी English man होते थे, जो British officers होते थे, जो इन rebels को repress करते थे, और दोबारा से किसी place को conquer कर लेते थे, तो उन्हें जो है as a hero Britain के newspapers में show किया जाता था, okay, English women and the honor of the Britain, English women के बारे में किस तरह से Britain के newspapers में show किया जा रहा था, यहाँ पर एक picture है, जिसका name है, memoriam, और इस picture में हमें क्या दिखाई दे रहा, एक lady है, इसके चारों तरफ उसके बच्चे है, सभी डरे हुए दिखाई दे रहे हैं, और यह rebels से अपने आपकी रक्षा कर रहे हैं, अपने ओनर की रक्षा कर रहे हैं, करते हुए दिखाई दे हैं, लेकिन अगर हम इस picture के background में देखे तो हमें कुछ British officers दिखाई देते हैं, यह British officers as a savior इनकी रक्षा करते हैं, एक और picture हमने देखी थी Miss Wheeler के बारे में, Miss Wheeler अपने ओनर की रक्षा कर रहे है, कानपूर के सिपोई से, वो अकेली ही है, लेकिन उसके चारों तरफ चार सिप boys हैं, जिनके हाथ में sword हैं, और वो अकेली ही इनसे लड़ रही है, अपने ओनर की रक्षा कर रही है, okay, so आज हम कुछ और pictures के बारे में discuss करने वाले हैं, तो चलिए start करते हैं, Venegians and Retributions, जो प्रतिशूद और सबग था, उसके demand, जैसे जैसे anger और शौक ब्रिटेन में होती जा रहे थी, means, ब्रिटेन के लोग चाहा रहे थे, कि भई हाँ, इन Rebels से बदला लिया जाए, क्योंकि जो लेडिस की जो पिक्चर दिखाई जा रहे थे, जिसमें दिखाई जा रहा था, कि भई हाँ, अब उनके ओनर को भी खतरा है, तो इसके वज़े से यहाँ, ब्र करना बहुत जादा ज़रूरी था, जो भी British Officers and Rebels को रिप्रेस करते थे, इस चीज़ का demonstrate करना वो बहुत ज़रूरी समझते थे, जहां पर भी Rebels को रिप्रेस किया जा रहा है, उसका demonstrate जरूर होना चाहिए, उसको लोगों तक जरूर पहुंचाना चाहिए, कि किस तरह से वो इने प्रिवकें कर रहे हैं औहों के यहां पर एक और फिक्चर नेम है जस्टिस इस पिक्चर में हम क्या देख आए है इसमें एक लेडी जिस तरह से ये rebels हमारे साथ हमारे ओनर के साथ खिलवाड कर रहे थे सेम उसी तरीके से हम भी इनके साथ justice कर रहे हैं अगर पीछे देखें तो यहाँ पर कुछ इंडियन विमेन दिखाई दे रही हैं जो की बहुत ज़ादा डरी हुई है कि इस इस वी जैसे इंगलिश विमेन को डरा हुआ शो जा रहा था जो ये रिवोल्त की पीक्ट्र थी बहुत सारे ट्वी मेक्क्रे हैं बुरी तरह से दिखा एक और पिक्ट्छ यहाँ पेकत्ट्रन प आप दिखाे गई हैं जिसमें ये Britain Line हैं और ये जो है Bengal Tiger है ब्रेटिनलाइं जो है Bengal Tiger के उपर हावी है मिनस यहाँ पर दिखाया गया कि हम जो है Strong हैं इन Bengal Tiger के उपर मिनस जो हम habits ये जो rebels को repress करते जा रहे हैं ओके तब performance of terror, terror के performance डर के performance किस तरह से की जाती थी जैसे जैसे प्रतिशोध की डिमांड बढ़ती जा रही थी तो उसी वे से बहुत बुरे तरीके से इन रेबल्स को एक्जेक्यूट किया जा रहा था उन्हें गंस के आगे बांद दिया जाता था ब्लो किया जाता था फासी पर लटकाया जाता था और यह जो इमेजिस थी इन इमेजिस को जो है बहुत वाइडली पॉपलर जर्नल्स के थूरू इन इमेजिस को वाइडली सर्कुलेट किया गया था यहां पर आप एक पिक्चर देख सकते हैं यह यह पिक्चर जो है 3rd October 1857 को लंदन न्यूज में प्रिंट हुई थी इस न्यूज में क्या दिखाया गय यहां पर जो यह रेबल्स थे उनके एक्जिगूशन के बारे में दिखाया गया है कि किस तरह से उनको तोप से उड़ाया जा रहा है यह इंडिन सिपोई हैं जो अपने साथियों को मरता हुआ देख रहे हैं और अपनी मौत का वेट कर रहे हैं और यह भी देख रहे हैं कि अपने साथियों की मौत को देख रहे हैं और अपनी मौत का भी वेट कर रहे हैं सेम उसी तरीके से जैसे उपर वाली पिक्चर में हमें दिखाया गया है यह जो सारी पिक्चर थी इन्हें जो है ठेटिकल मिंस एक नाटक के रूप में प्रस्तुत किया जाता था पेश किया क्या कॉंसिक्वेंसिस उनके सामने निकले हैं और एक और चीज जो मैसेज दे रही थी वो यह मैसेज दे रही थी कि हां किस तरह से वो जो है रेबल को रिप्रेस कर रहे हैं क्या होता है मरसी इस ताइम पर जब वेनिजन की जो डिमांड बढ रही थी अगर इस ताइम पिरड़ पर कोई भी लिए ता मिस्त दया के लिए या निर्मां भाव के लिए लिए प्ली करता था रिक्वेस्ट करता था तो उसको बहुत जाधा रिडिपुल किया जाता था उसका मजाक और आया जाता था ऐसा यी एक ासपल है कि जब जब गवर्नर जंशरनल कैनननén ने यह डिक्लेयर किया कि हम सिपोईस को जो है मरसी दिखाएंगे उनके प्रतिदया भाव दिखाएंगे और फिर से उनकी लोयल्टी को जीत लेंगे तो उनको जो है बहुत ज़्यादा मजा खुडाया गया था ब्रिटेन की ब्रिटिस प्रेश में इनका बहुत ज़्यादा मजा खुडाया गया था इसको लेकर उनके बहुत सारे कार्टून्स भी होने थी जैसे के ये पिक्चर दिखाई दे रही है ये जो है कैनिन की पिक्चर है जिनको बहुत ज़्यादा ओल दिखाया गया बुड़ा दिखाया गया है उनका एक हाथ जो है इंडियन सिपोई के उपर है इस इंडियन सिपोई के एक हाथ में स्वोर्ड है एक हाथ में नाइफ है जो कि दोनों जो है खोन से भरे हुए जिनके उपर दोनों के उपर bloodshed लगा हुआ है इस पिक्चर के थ्रूपेंटर्स क्या दिखाना चाह रहे थे कि यह इंडियन से पॉई जो है हमें मार रहे हैं और फिर भी हम उनको उपर दया करें यह सही नहीं है इस पिक्चर को बहुत लंबे टाइम तक ब्री टिश की प्रास में जो है बार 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 इसको प्रिंट किया गया था और कैनिन का यहां पर मजाक उड़ाया गया था सो ये तो थी ब्रिटेन के नियूस पेपर्स में दिखाई जाने वाली पिक्चर्स कि ब्रिटेन में किस तरह से इस रिवोल्ट को रिप्रेजेंट किया जा रहा था अब इंडिया में इस रिवोल्ट को किस तरह से रिप्रेजेंट किया गया था जो 20th century में जो भी हमारा national movement हुआ था उसमें 1857 के जो event थे उनसे बहुत ज़्यादा inspiration मिले थी पूरे के पूरा जो ये event था इसको एक first war of independence की तरह दिखाया गया था और इस war में जो society थी उसके हर एक section से लोगों ने imperial rule को खतम करने के लिए उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और art literature के थुरू और writings के थुरू में कुछ जो है poem भी लिखी गई है इन leaders के उपर इन writings के थुरू जो है इस 1857 की memory को alive रखा गया है कि हाँ आज भी हमारे minds में ये जो memories है इंज की यादे है आज भी alive है जो इसके hero leaders थे उनको as a heroic figure के रूप में show किया गया है इस battle में participate करने वाले जितने भी लोग थी जिन होने imperial rule के खिलाफ जो लड़े उनके उपर बहुत सारी poems लिखी गई है बहुत सारे उनके pictures बनाए गई है एक example है जहांसी की रानी का जहांसी की रानी की जो picture दिखाई गई है उसमें उनके एक हाथ में sword होती है एक दूसरे वो एक masculine figure के रूप में दिखाए गई है जो कि अपने enemies British soldiers को chase कर रही है उस time तक उनका पीछा कर रही है जब तक उनका end नहीं आ जाता है मिंस वो लड़ते लड़ते जो है मर जाती है बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं इंडिया में जो सुबद्रा कुमारी चुहान की ये poem पढ़कर बड़े हुए है खूब लड़ी मरदानी वो तो जहांसी वाली रानी थी मिंस बहुत सारे बच्चों ने पढ़ी है आप लोगों फ्रीडम दिलवाने के लिए हमें जो है इन इंपीरियल रूल के खिलाफ बहुत अच्छे तरीके से लड़ी थी उनकी जो पिक्चर दिखाई जाती है वो एक डिटर्मिनेशन का एक सिंबल दिखाई जाती है कि उनके इंदर एक डिटर्मिनेशन था कि ये जो इंजस्टिस और ये अलाइन रूल है इसको किसी ने किसी तरीके से खतम करना है इस तरीके से इंडिया में इन लीडर्स की पिक्चर दिखाई जाती है ये जो पिक्चर्स है ये पिक्चर्स हमें बताती है कि ये जो पेंटर्स थे वो इन इवेंट्स को कैसे दिखाना चाह रहे हैं वो क् प्रिटेन में किस तरह से रेबल्स को ब्रूटल वे से रिप्रेस करने की डिमांड रखे गई थी और उनको किया भी जा रहा है था और वही pictures print के जा रही थी, दूसरी तरफ अगर हम देखें, इंडिया में किस तरह से इन pictures को दिखाय जा रहा था, इंडिया में इन pictures को एक national hero के रूप में दिखाय जा रहा था, जो भी इस rebel में part लेने वाले leaders थे या लोग थे, उनको एक hero के रूप में दिखाय जा रहा था जिससे बहुत ज़्यादा inspirations मिली हमारे आगे की centuries के freedom fighters को ओके सो यह हमारा यह chapter यहाँ पर complete होता है I hope आपको जो है इस chapter से related हर एक चीज़ clear हो गई होगी tell me in comment section मुझे बताएं कि मुझे आपको मेरे sessions कैसे लग रहे हैं वो helpful आपके लिए है या नहीं है इस chapter में जितनी भी dates आए है या जितने भी British officers के name आई है या leaders के name आई है इन names को आपको बहुत अच्छे से इन dates को बहुत अच्छे से learn करना है क्योंकि आपके जो one marks के question होते हैं वो इन ही से related होते हैं okay so I hope आपको सब कुछ clear हुआ है और आपको मेरे videos पसंद आ रही है please like and share my videos and subscribe my channel for new updates thank you bye bye keep learning